Hello guys, welcome back to another video. आज की वीडियो में बात करेंगे rrb clerk यानी कि office assistant, rrb po officer scale first का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कब से स्टार्ट होगा 2022 का। जैसा कि आपको पता है इसका एग्जामिनेशन कैलेंडर आ गया था जिसमें प्री एग्जाम मेंस एग्जाम की डेट इन्होंने बता दी थी। तो आज की वीडियो में देखेंगे फॉर्म फिलअप कब से स्टार्ट होगा और कल के दिन ही N R A C E T exam से रिलेटेड नोटिस आया है जिसमें बताया गया है कि सीईटी के थ्रू एग्ज़ाम कब से होंगे। जैसे कि आपको पता है अगर कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है तो वो चाहे बैंकिंग का एग्ज़ाम हो, एसएससी का एग्ज़ाम हो या फिर रेलवे का एग्ज़ाम हो, जो इनका प्री एग्ज़ाम होता है वो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के थ्रू ही होगा, यानी कि सभी का प्री एग्ज़ाम कंबाइन होकर एक हो जाएगा। यानी कि बैंक में प्री एग्ज़ाम नहीं होगा, एसएससी में भी नहीं होगा, रेलवे में नहीं होगा। वो प्री एग्ज़ाम कौन लेगी? सीईटी लेगी। और जब इसमें क्वालिफाई हो जाओगे तो मेंस एग्ज़ाम आपका जो कंडक्टिंग एजेंसी होती है वही लेगी। अगर बैंक का देना चाहते हो तो बैंक का जो एजेंसी है वो लेगी, एसएससी का एसएससी का और रेलवे का रेलवे का। लेकिन जो प्री एग्ज़ाम है वो सीईटी लेगी। तो इसकी भी इंपॉर्टेंट डेट आ गई है। तो क्या इसमें देखेंगे कि जो ये rrb po और क्लर्क का एग्ज़ाम होगा, ये क्या इसका प्री एग्ज़ाम सीईटी से कंडक्ट होगा या नहीं, और इसमें सैलरी कितनी मिलती है, चाहे वो rrb po हो क्लर्क हो, syllabus क्या रहता है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है, बेस्ट बुक कौन सी है, ये सभी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आप इसे सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको मिलने लगेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हैं। सो आप यहाँ पर ये प्रीलिम की एग्ज़ाम डेट देख सकते हो आप, जिसमें 7 अगस्त से एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा आपका प्री का, चाहे वो rrb po का हो या फिर क्लर्क का। और 13 अगस्त, 14 अगस्त, 20 अगस्त और 21 अगस्त, 7 अगस्त से 21 अगस्त के बीच में आपका प्री एग्ज़ाम हो जाएगा। ऑफिसर असिस्टेंट यानी कि क्लर्क, ऑफिसर स्केल फर्स्ट यानी कि पीओ, इनका एग्ज़ाम हो जाएगा। और जैसे कि आपको पता है इसका जो फॉर्म फिलअप स्टार्ट होता है एक महीने पहले हो जाएगा। ये 7 अगस्त से इसका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा, यानी कि 7 जुलाई के लगभग इसका फॉर्म आ जाएगा, जिसे आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाओगे। यानी कि जुलाई के फर्स्ट वीक में आप इसे अप्लाई कर पाओगे, जो rrb po और क्लर्क का एग्जामिनेशन है। इसके बाद जो मेंस एग्ज़ाम है, मेंस एग्ज़ाम में जो ऑफिसर स्केल फर्स्ट है यानी कि पीओ का एग्ज़ाम है वो 24 सितंबर की डेट आई है। और जो rrb clerk यानी कि असिस्टेंट का है 1 अक्टूबर को उसका मेंस एग्ज़ाम हो जाएगा। और यहाँ पर 2022 में जो वैकेंसीज़ हैं उसका यहाँ पे एक्सपेक्टेड है कितनी वैकेंसी आएगी। rrb clerk में 5300 प्लस वैकेंसी आएगी और पीओ में 4200 प्लस वैकेंसी आएगी। यानी कि rrb clerk और पीओ को ऐड करें तो उसमें 9500 वैकेंसी इस बार देखने को मिलेगी। ऐसे ही यहाँ पे आईबीपीएस क्लर्क का देख सकते हो आप, 7850 प्लस वैकेंसी आएगी। आईबीपीएस पीओ में four hundred, four thousand one hundred thirty plus vacancy आएगी। यानी कि अगर टोटल ऐड कर दें तो twenty thousand, twenty thousand plus vacancy आपको देखने को मिलेगी।
आरआरबी और IBPS clerk PO को ऐड करके। अब सैलरी की बात करते हैं, जो rrb clerk यानी कि ऑफिस असिस्टेंट की जो सैलरी है नेट पे आपको लगभग थर्टी टू थाउजेंड के आसपास सैलरी मिलती है आपकी। इसमें ज़्यादा भी मिलती है लेकिन कुछ डिडक्शन होता है और जो आपको नेट सैलरी मिलेगी थर्टी टू थाउजेंड के लगभग मिलेगी। इसके बाद जो rrb po की जो नेट सैलरी होती है वो फिफ्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अप्रोक्स आपको मिलेगी। तो यहाँ पे ये सैलरी स्ट्रक्चर है, देख सकते हो। क्वालिफिकेशन यहाँ पे ग्रेजुएट यानी कि आप पे डिग्री होना चाहिए और अपियरिंग स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे या नहीं, ये जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा और मैं वीडियो के थ्रू अपडेट भी आपको कर दूंगा। एज लिमिट यहाँ पर देख सकते हो आप, rrb clerk और rrb po। एज लिमिट इसमें क्लर्क की twenty two twenty eight years होती है और पीओ की ट्वेंटी टू थर्टी ईयर्स होती है। इसके अलावा एज रिलैक्सेशन भी मिलता है, यहाँ पर देख सकते हो आप। एस सी एस टी को फाइव इयर्स यानी कि और ज़्यादा दे सकते हैं। क्लर्क में ट्वेंटी एट प्लस फाइव करोगे थर्टी थ्री तक दे सकते हैं। ऐसे ही ओ बी सी वाले थ्री इयर्स प्लस कर लेना, यानी कि क्लर्क में ट्वेंटी एट प्लस थ्री करोगे थर्टी वन, ऐसे ही आप पीओ में भी ऐड कर लेना। यहाँ पे पी डब्ल्यू डी की जो एज रिलैक्सेशन है यहाँ पर देख सकते हो, एस सी एस टी में फिफ्टीन ईयर, ओ बी सी में थर्टीन ईयर और जनरल और ई डब्ल्यू एस को भी पी डब्ल्यू डी में एज रिलैक्सेशन मिलता है टेन ईयर का। एक्स सर्विसमैन को फाइव ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलता है। इसका ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पर देख सकते हो, पहले भी मैंने बताया आपको। और इसमें सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले आपका प्री एग्जाम होगा, मेंस एग्जाम होगा, rrb po का एग्जाम दे रहे हो तो इंटरव्यू होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। जो क्लर्क का एग्जाम होगा उसमें इंटरव्यू नहीं होता है, उसमें प्री एग्जाम होगा, मेंस एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद यहाँ पर प्री एग्जाम का पैटर्न है, देख सकते हो आप। रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथ जिसे कहते हो, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, अर्थमेटिक आती है जो बैंकिंग एग्जाम होगा। रीजनिंग में फोर्टी क्वेश्चन आएंगे और हर एक क्वेश्चन वन मार्क का होगा यानी कि फोर्टी मार्क्स। ऐसे न्यूमेरिकल एबिलिटी में फोर्टी क्वेश्चन आएंगे, forty marks, eighty question eighty marks और टाइम मिलेगा आपको फोर्टी फाइव मिनट। निगेटिव भी होता है, अगर निगेटिव करते हो तो निगेटिव भी जाता है। और रीजनिंग का यहाँ पे syllabus है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर देख सकते हो। पजल मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद number series, odd man out, coding decoding, blood relation, analogy, syllogism, alphabet test, ranking and time, cause and effect, direction sense, figure series, word formation. और यहाँ पर देख सकते हो statement and assumption, assertion and reason, statement and conclusion, statement and argument, statement and action causes.
इसके बाद न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथ एप्टीट्यूड जिसे कहते हो आप, इसमें number system DI most important होता है, HCF LCM, profit and loss, simple interest, compound interest, work and time, time and distance, decimal fraction, average, simplification, partnership, percentage, ratio and propagation, average, case study, chart and graph, permutation and combination and probability. यहाँ पर मेंस एग्जाम का एग्जाम पैटर्न है जिसमें देख सकते हो reasoning, numerical ability, general awareness, Hindi और इंग्लिश लैंग्वेज, कंप्यूटर नॉलेज ये आता है। ऑप्शनल रहता है, हिंदी में देना चाहते हो हिंदी में दे सकते हो, इंग्लिश में देना चाहते हो इंग्लिश में दे सकते हो। सबसे पहले रीजनिंग में 40 क्वेश्चन आएंगे 50 मार्क्स के, न्यूमेरिकल एबिलिटी में भी 40 question 50 marks, general awareness 40 question 40 marks, Hindi और इंग्लिश इसमें 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, एक कोई भी सेलेक्ट करना पड़ता है आपको। इसके बाद कंप्यूटर नॉलेज में 40 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के, 200 क्वेश्चन आएंगे 200 मार्क्स के और टाइम मिलेगा आपको 2 आवर। और यहाँ पे इसका syllabus है, देख सकते हो, इंग्लिश या हिंदी का दोनों में सेम ही रहता है, बस डिफरेंस हो जाता है। इंग्लिश में देना चाहते हो इंग्लिश का, हिंदी में हिंदी में। यहाँ पर ये देख सकते हो आप, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर या व्याकरण, spotting errors, fill in the blank, misspelled word, jumbled word, arrangement, rearrangement हो गया, idiom and phrases, cloze test, one word substitution, antonym and synonym. और यहाँ पर न्यूमेरिकल एबिलिटी मेंस का है जिसमें आपको पता है डीआई मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। 15 टू 25 क्वेश्चन इसमें डीआई के ही आ जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हो अलग अलग टाइप की डीआई होती है, bar graph, line chart, tabular, caselet, radar, web, pipe, pie chart, ऐसी डीआई होती है। इसमें आपको 25 क्वेश्चन के अप्रोक्स मिल जाते हैं। इसके बाद डेटा सफिशिएंसी में 3 to 5 question, approximation and simplification most important रहता है, 5 क्वेश्चन आते हैं। इनइक्वालिटी यानी कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन के 3 टू 4 क्वेश्चन आ सकते हैं, नंबर सीरीज के यहाँ पे 3 क्वेश्चन आ सकते हैं। इसके बाद वही सेम टॉपिक रहते हैं, मेंसुरेशन यहाँ पे भी आता है, ये सारे टॉपिक वही प्री वाले होते हैं। इसके बाद रीजनिंग में देख सकते हो puzzle, seating arrangement, number series, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। Odd man out, coding, decoding, बाकी सेम ही syllabus रहता है। बाकी इम्पोर्टेंट इसमें पजल वगैरह होता है, सीटिंग अरेंजमेंट आपको पता ही है। इसके बाद यहाँ पर फाइनेंशियल जर्नल अवेयरनेस का syllabus है जिसमें जनरल अवेयरनेस में India and international current affair, banking awareness, country and currency, national park, wild life sanctuary, Banking terms and abbreviation, banking history, RBI, sports, finance, sports, books and authors, agriculture से related, physical policy, budget, government का स्कीम, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़, ये फाइनेंशियल अवेयरनेस का syllabus है, देख सकते हो आप, जिसमें latest topic in news, financial world, budget, economic survey, overview of banking and banking reforms in India, bank accounts and special individuals, organize organisation deposit, credit loans, advantage, advance non performing asset, asset reconstruction companies, NPAs, restructuring of loans, bad loans, risk management, Basel first second accords, इतना होता है। कंप्यूटर अवेयरनेस में देख सकते हो आप यहाँ पर hardware, software, generation of computer, DBMS, networking, internet, MS Office, input output device, important abbreviation, operating system, security and tools, viruses, type of virus, shortcut shortcut keys, processing software, number system and conversation. और इसमें अगर पीओ का एग्ज़ाम दोगे तो इसमें आपका हंड्रेड मार्क्स का इंटरव्यू होगा, जिसमें इंटरव्यू में जैसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको पता ही। और इसके बाद ये इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। अगर आप मैथ का यहाँ पर देख सकते हो, एक फास्ट ट्रैक ऑब्जेक्टिव की मैथ की राजेश वर्मा की बुक आती है, अरिहंत पब्लिकेशन की, ये देख सकते हो आप, ले सकते हो, काफ़ी अच्छी बुक है। इसके बाद सेकंड बुक यहाँ पर देख सकते हो, क्वांट की आर एस अग्रवाल की आती है। उसके बाद डी आई के लिए आप अरुण शर्मा या फिर अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की बुक ले सकते हो मैथ की। इसके बाद रीजनिंग में देख सकते हो आर एस अग्रवाल की आती है, वर्बल एंड नॉन वर्बल करके। और रीजनिंग की अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन से भी आती है, यहाँ पे एस रीजनिंग के नाम नाम से आती है। Objective general English by R S Agarwal, ये लिख सकते हो आप। प्लिंटो पैरामाउंट इंग्लिश बुक है नीतू सिंह की, ग्रामर के लिए ये ले सकते हो आप। सो, ये डिटेल होता है। बाकी जो C E T N R A का है उसका जो एंड है दिसंबर एंड तक इस बार एग्ज़ाम हो जाएगा, जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है। और आपको पता है इसका एग्ज़ाम सात अगस्त से स्टार्ट होगा। लगभग अभी भी आप पे सेवेंटी फाइव डेज़ है इस एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने के लिए, तो इसमें अच्छी तैयारी हो जाएगी, आज से आपको करना पड़ेगा। बाकी अगर बात करें क्या सी ई टी से होगा आर आर बी क्लर्क का, देखिए rrb po का तो होगा ही नहीं। rrb clerk का अभी सेवेंटी फाइव डेज़ है। अभी अगर सी ई टी से होता है तो इसमें syllabus, एग्ज़ाम पैटर्न वगैरह सी ई टी का बताना पड़ेगा, जो बहुत ही मुश्किल लगता है। तो इस बार तो ना के बराबर ही है कि ये सी ई टी से आरआरबी क्लर्क का होगा। बाकी कुछ भी अपडेट आता है तो मैं आपको इस चैनल पे अपडेट कर दूंगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर देना। जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं उसे आप शेयर भी कर सकते हो। Thank you guys.